नमस्कार मैं सालिनी आज मैं आपको मसाज के बारे में बहुत जरूरी जानकारी देने वाली हूं दोस्तों हमें प्रते दिन मसाज जरूर करना चाहिए, पूरे सरीर का, मसाज सरीर को पोशन देता है, हम जब मसाज करते हैं अपने सरीर में, तो हम सभी जानते हैं कि ब्लेट सर्कुलेशन बढ़ जाता है उससे, साथी साथ, वो तुचा के रोम चिद्रों को खोल कर और उससे जो गंदगी है उसको बाहर कर देता है, इसके करन तुचा बिल्कुल सॉफ्ट होता है, और साप भी होता है, सॉफ्ट भी हो जाता है, इसलिए मसाज बहुत अच्छा चीज है, साथी साथ मसाज सरीर को पोशन देता है, हम तेल से मसाज करते हैं, तो वो सरीर को पोशन देता है, अगर हम प्रते दिन मसाज करते हैं, तो हम लंबे समय तक जवान बने रहते हैं, हमारी बिद्धा वस्ता देर से आती है, बहुत ठक जाते हैं, काम करते करते, तो मसाज कर लेने से ठकान खतम हो जाता है, जो वायो के विकार होते हैं, दोस होते हैं, शरीर में, वो भी खतम होते हैं, आखो की जोती बढ़ती है, साथे साथ नींद बहुत अच्छी आती है, मसाज कहा कहा जरूर करना चाहिए प्रते दिन, वो मैं आपको बतला देती हूं, अपने सिर में, अपने कानों में और साथ साथ अपने पैरों में मसाज जरूर करें पैरों में जब मसाज करते हैं तो तल्वों को कभी नहीं भूलना है तल्वे में मसाज जरूर करना है इन तीन जगों पर मसाज विसेश रूप से करना चाहिए तेल सरीर को पोशन देता है मजबूती देता है यह दोनों ही काम तेल के कारण होते हैं आप देखते हैं बच्चों को मसाज किया जाता है उससे उनका सरीर पुष्ट होता है सरीर को पुष्ट करने के लिए हम मसाज करते हैं तो चले मैं अब आपको यह बतला देती हूं कि मसाज की इनको नहीं करना चाहिए जिनके सरीर में कफ चमा है, उनको मसाज नहीं करना चाहिए, क्योंकि कफ को भी आई से रिलेट करते हैं, तो पहले से ही सरीर में बहुत जादा कफ है, स्निक्तता बढ़ी हुई है, तो हम उसमें और मसाज करके तेल को नहीं बढ़ाएंगे सरीर में, स्निक्दता नहीं बढ़ाएंगे एक बात मैं इसी समय बतला देती हूं जिनको बहुत कफ होता है सरीर में खांसते चीकते बहुत समय तक रहते हैं या जब आपके सरीर में कफ बढ़ जाता है उन लोगों को फल और दूद बिल्कुल बंद कर देना चाहिए बिल्कुल नहीं कि यह दोनों कफ को बढ़ाने वाला है जैसे कि मसाज करने से मना किया जाता है वैसे ही फल और दूद भी मना किया जाता है कफ वाले लोगों को बिल्कुल बंद कर देना चाहिए जब तक आपके सरीर से कफ बाहर नहीं हो जाता तब तक साथी साथ जिनके सरीर का सुद्धी करन हुआ हो पंच कर्म क्रिया किया जाता है सरीर का उससे सरीर सुद्ध होता है तो जिनके सरीर का सुद्धी करन हुआ उनको भी मसाज नहीं करना चाहिए और जिनको इनडाजेशन का प्रॉबलम रहता है उनको भी मसाज नहीं करना चा करना है इसलिए उनको भी मसाज नहीं करना चाहिए दोस्तों मैंने आज आपको बतला है कि मसाज क्यों करना चाहिए उसके क्या फाइदे हैं आप मसाज जरूर प्रति दिन करें सीर से लेकर पैर तक करें और स्वस्त रहें अमीद है आप सब को मेरी ये वीडियो पसंद पसंद आए तो लाइक चरूर करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद